नमस्कार सबीको मैं नियल बैनिवाल अवर्स एजूकेशन के इस प्लाइटफॉम पे आपका स्वागत करता हूँ और अभी हम आज डिस्कस करेंगे आपके पांच और छे तारिकों एचससी के जो पेपर लिए गये थे उनमें जो आपके हरियाना जिके के क्योशन पूछ गय है इसके पहले हम दो तीन और चार के जितने भी क्योशन थे वो सारे हम डिस्कस कर चुके है और यह सारे क्योशन जो है अभी जो एचससी के एक्जाम चल रहे हुए उनमें बहुत बार रेपीट हो रहे हैं तो इसलिए काफी सारी मैसेज आये था कि हरियाना जिके की अलग स कपनी के अंडर में आया करता था एंगरेज ओन काभाग तो आपको इसके दिया गया तो आपको धिया थे तो आपको ध्यानं पर यह याँ छ記得 बने गा여 इसके इंदर आया करता था आपको ध्यान रखने इसके बाद नेक्स देखते हैं इंपीरियल इंस्टिटूट ओफ अजन्रेण डेरी इंड Girly जो इसका नाम था इनिसो थैसमें बैंगलोर में उसके बाद में 1936 में इसका नाम बदलकर इंपीरी इंपीरियल डेरी जो है वो कर दिया गया है और बाद में 1947 में इसका रष्टि ये डेरी सोदसितनास्तान कर दि यहाँ पर देखिए कि आपका हर्याना के रिवाडी देल्वे हरीटेज मुजियम में विश्व का सबसे पूरानी कारेरत बाप इंजन है उससे क्या बोला जाता है तो क्या बोला जाता है उससे फेरी क्वीन बोला जाता है और उनीस ओठानमा में जो है इसको क्योंकि अभी तक कारे रहता है अभी तक यह चलता है तो इसलिए उनीस ओठानमा को इसको कहा है सबसे पूराने जो एक्टिव इंजन जो है उसके रूप में इसको गिनिज बुक ओफ वर्ल्ड में इसका नाम रिकोर्डी दर्ज किया गया और भीवानी से भी निकाला गया और कुछ एक एरिया जो महेंदरगड का बिच में मिलाया गया है लेकिन आपको ध्यान रखना है अगर ओप्शन में आपको यह दिवाओ भीवानी अगर ना दिया और महेंदरगड दिया हो तो हम महेंदरगड को भी टिक कर सकते हैं क्योंक विद्रो जो हर्याना के कि स्थान पर आरम हुआ तो कहाँ पर अमबाला से आरम हुआ ओप्शन नमबर A हाँ पर राइट अंसर है और भारत में कहाँ से हुआ तो मेरेट खिचावनी से आरम हुआ था तो यह आपको ध्यान रखने है इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए यहां पर 23 के हरियाना के पर थम राज्यपाल तो कोन थे सबी को पता है धरम वीरा ओप्शन नमबर C जो है वो यहां पर राइट अंसर हो जाएगा इसके लाव आपका राज्यपाल चे और क्योशन टाइप में आपके हरियाना के गवर्नर या राज्यपाल रहेंगे नेक्स्ट 27 यहां पर कि निमन में से कौनसी बाण भट की रचने तो कौनसी हो जाएगी हर्च रितर हो जाएगी ओप्शन नमबर A हाँ पर इसके लाबा हर्च वर्दन की तीन रचनाई है कौन-कौनसी ए आपके नागनद एक प्रियादर्शी का और एक रतनावली यह तीनों जो है रचनाई हर्च वर्दन की हर्च वर्दन 606 में जो ही यह राजा बना था 590 में इसका जनम हुआ था इसके बाद 47 में जो है इसकी मिर्ट्यू हो गी थी तो यह आपको ध्यान रखने और राइट दिलका को जोड़ता है कुँछा एनेच 10 हो जाएगा एनेच 9 जो इसका नाम कर दियागा लेकिन अभी ब्यार्च अससी जो है एनेच 10 इसको मान रही है ओप्शन नमर डी इसका राइट अंचर है हर्याना का सबसे बड़ा अगर नेशनल लाइवे पूछ ले तो वो एनेश अगर का नेशनल लाइवे रहेगा राइट अंसर बनेगा ओप्शन नमर डी एनेच 10 या अगर नाइन होता तो हम उसको भी यहाँ राइट अंसर माल लेते हैं नेक्स यहां पर देखिए 43 के आपका फत्याबाद निमन में से कि सुध्यों के लिए फेमेस है तो ओप्शन न 63 में आपकी फत्याबाद में खोड़ी गई थी तो उसके कोडिंग आपको ओप्शन ए होना ची बाकी इसके बारे में आप कमेंट करके बता सकते हैं नेक्स देखिए यह माना जाता है कि भीम की प्यास बुझाने के लिए हरियाना के इस गाउं में अर्जुन ने गंगा को परकट किया था तो नर का अतरी ओप्शन यहां पर राइट-अनसर है और इसमें यहां इसमकुंद या भीमकुंड जो उसको बोला जाता है वो भी है और जो बान गंगा जो है उसके द्वारा यहां पर पाणी निकाला गया था गंगा को प्रकट किया गया था ओप्शन न lovers second यहाँ पर right answer रहेगा next यहाँ पर देखिए आपके सामने की हर्याणा में इंदोरी नदी का उद्गमस्तल कहाँ पर है कहाँ पर मिवाद की पाड़ी में क्योंकि यह दक्षिन हर्याणा की जो है वो नदी रहेगी तो right answer option number second बनेगा और आगे जाकर यह नदी के समें मिल जाती है तो साही भी नदी में मिल जाती है और इसका एक बाग जो है वो रिवाडी के साइड चला जाता है और दूसरा जो है आपके साही भी नदी में मिल जाता है बस आपको ध्यान रखना है इंदोरी जो है वो आपकी साइब इनदी के जो है वो साइक नदी है और मिवाद की पाड़ी नू के पास से जो है इसका उद्गम स्तल हो जाएगा option number second right answer नेक्स देखिए यहाँ पर जो आपका पानीपत का पर्थम यूद आसान सो क्योश्चन कब हुआ तो 1526 में हुआ सबी को पता है जो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में और इस यूद में जो है इब्राहिम लोदी यूद स्तल पर मारा जाता है और इब्राहिम लोदी का जो है मकबरा अगर पूछले तो कहां पे रहेगा तो आपका पानीपत में रहेगा और इस यूद में जीतने के बाद जो है बाबर ने यहां पे कौनची मस्जीद का निर्मान करवाया तो काबुली मस्जीद जो है उसका निर्मान करवाया अपनी पत्नी काबुली बेगम के याद में इसने काबुली मस्जीद का निर्मान करवाया कहां पे पानिपत में उसके लावा पानिपत का पर्थम यूद जो ऐसा यूद था जिसमें किया पहली बार आपके तोप और गोलों का प्रियोग हुआ था और यहां पर जो राइट अंसर बनेगा 1526 ओप्शन नमर डी यहां पर नक्से यहां पर देखिए कि आपका 2015 में बैडमिंटन मेविस्व में पहला स्थान परप्त करने वाली और भारत के हरियाणा में जन्री कौन चीती तो कौन साइना नेवाल ओप्शन नमर सी यहां पर राइटांसर हो जाएगा और इसके लावा जो इसके कोच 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 है तो आपके भुलेला गोपी जंद जो है साइना नेवाल के कोच है यह भी आपको ध्यान रखने है इसके पूछ करने जीता है तो यह भी आपको ध्यान रखना है इसके बाद नेक्स देखिएं नेक्स गायकों के दोरह पूछए के परसन उत्रों में संचालित होती है तो हम कितनी बार डिसक्रस कर चुके हैं लूर निर्तिया जो कि आपका बंगर छेतर में होता है यह भी पूछा गया कि बंगर छेतर में आपका जो है आपका लूर निर्तिया होता है कब होली के समय यह किया जाता है और इसमें आपके परसन उत्तर जो है वो पूछे जाते हैं लूर का मतलब कि अगता आपका लड़की होता है राइट अंचर कौन सा बन जेगा option number C यहाँ पे धमाल जो है वो आपका महाबारत टाइम से चलता हुआ सबसे पुराना अगर निर्ते पूछ ले वो आपका कौन सा धमाल हो जाएगा option number second और यहाँ पे जो राइट अंचर रहेगा option number C रहेगा नेक्स यहाँ पे रहेगा कि आपका जो जब हजियाना बना तो संपूर्ण राजे की सक्षर्ता दर कितनी थी 1966 में तो लगव बीस परसेंट के आसपास थी उसके according जो है राइट अंचर option number D बने गए हैं आपे नेक्स देखें आपे जो इनका match करना है कि कौन सा सही नहीं है तो रोत्तक का जो है आपका रोत्तक डिवीजन में आपका सोनीपत आता है रोत्तक में टोटल जो है पांच डिश्टिक आती है तो यह आपको ध्यान रखना है सोनीपत इसी में आता है गुरु गुरा में जो ह पलवल और नू दोनों आपके फरीदाबाद में आते हैं हिसार में आपका फत्याबाद आता है अंबाला में आपका मिवाद नहीं आता है यानि कि यहां पर क्या है आपके जो आठवा और जो आपका दूसरा यह दोनों गलत है तो यह आपको ध्यान रखना है option number आपका इसके coding जो है right answer कौन सा हो जाएगा तो यहां पर right answer option number D ही होना चाहिए क्यों कि जो है जो फरीदाबाद जब आपका division बना था उससे पहले पलवल जो है आपके गुरु गराम में आया करता था तो उसके coding जो है option B यहां पर सही मान सकती है अच्छा सशी और right answer जो option D दे सकते हैं बागी इस question पर objection भी लगा सकते हैं और क्या पता अच्छा सशी इसको गलत मारके सभी को एक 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 answer दे दे हो जाएगा option number second यहां पर right answer रहे इसके लिए ओट्टू आपका है कोसल्या बांध जो है वो अभी आपका किस पर रहेगा तो गगर हाकरा नदी पर हो जाएगा तो यह आपको ध्यान रखने साही भी पर आपका मसानी डेम है यमना नदी पर आपका हतनी कुंड ताजे वाला बेराद जो है यह आपके यमना नदी पर हो जाएगा इसके बाद नेक्स यहां पर जो 77 दिया गया कि करनाल का यूद 1749 में किसके बीच लड़ा गया तो मुगल सा सकता मोमद शाह और नादिर शाह के बीच में option number A हाँ पर right answer 1749 में लड़ा गया था नादिर शाह इसमें जी नेक्स देखिए यहां पर जो दिया गया है कि हर्याना के किस त्योहार में विभिन अकृतियों की मिटी से बनी बंगूर अकृतियों को ऐ विवाइत लड़कियों के दवारा मातर देवी की पूजा की जाती है तो कौन सा सांजी में option number C हाँ पर right answer है इसके लावा जो 30 दिय की होता है यह देखिए बियम ने जो डिसकस किया था कि 1749 में इस युद के बाद मुगल समराज्ये ने अपनी गोरव खो दी मैंने आपको भी पताया कि जो मुगल समराज्ये का पतन होना शुरू हो गया था 1749 के करनाल की युद के बाद मुमद साह और आपके नादिर साह क की करांती में मेवाद से जो है नित्रतों कि इसने किया तो सद्रू दीन मेवाती ने किया यह 1749 का आपका युद करनाल का युद था ओप्शन नंबर बी यहां पर राइट अंसर है नेक्स देखे सोलवा यहां पर की हरियान नागरिक उडेन संस्तान की स्थापना 1909 में में तीन पूरो अध्यन कलबों को मिलाकर हुई इन में से कौन सा नहीं है तो कौन सा नहीं है आपका करनाल है पिंजोर है अहिसार है आपका रेवाडी जो है वो नी रेगा ओप्शन न नेक्स देखे हैं आपका जो हरियना के कलपना चावला को मेडीकल कोले 2017 में इस्तापना कीगी कहां पर है तो आपको सभी को राइट अंसर बता कहां पर करनाल में है औप्शन नमर C जो इसका वो राइट अंसर हो जाएगा और कलपना चावला अगर तारा मंडल स्दूछ ल आपके राज्यापाल से ओप्शन नंबर B यहां पे राइटांस रहे अभी प्रजेंट टाइम में आपके राज्यापाल कौन है तो बंडारू दतात्रे है यह भी आपको ध्यान रखना है और यहां पे जो धन विद्यक जो दिया हुए इसके लाबे आपको ध्यान रखना है लाज मस्जिद जो की अकबर के टाइम में बनाए एड़ी ती दूसरी आपकी रोध तक में अगर लाट मस्जिद पूछ ले तो पहने हिसार में रहेगी आपके जो गुझरी मैल जो है उसके पास तो यहां पे पूछा गया इसका अंसर एगा नेक्स देखिए आपके 48 की कलशिया के राजाने हरियाना के की सहर में जो हची किला बनवाया था तो किसमें आपके सच्रोली में अफोच नेमी राजा प्अने नेक्स देखिए जो क्लशिया के राजाच वह के राजा कि राजा गुते हैं जो हुआए को कि नेक्रें आपके विखिट कपीा सब्सक्राषै करूद excitement है था तो वो को राजा रनजीत सिंग जो है उसने ये किला बनवाय था है तो आपका यहां पर जो question 48 का right answer option number D बनेगा उसके बाद एकि मारकंडा नदी सरस्वती नदी के इस स्तान पर मिलती है तो कहां पर जैसे कि हमने अभी भी डिसकस किया था हाक उल्फण नदी पुराना नम अरूना है और यह आपकी जो है अंबाला से पर्वACE करती हो हो और क्युरूक्से तर ही सनीसा जहले में जाकर यह दौन जाती हो उफ सनी बिवाने बोक्सिंग कलाब कैप्टन हवाशिंग और मास्टर जगदीश के द्वारा स्तापना की गई और भिवाने जो है ये कप बना तो आपका 22 दिसंबर 1972 में जो है भिवानी और सोनीपत दोनों एक साथ बने थे पिछपन का राइट आंचर ओप्शन नमर सी बनेगा उसक के द्वारा के द्वारा के द्वारा जो आपके पहले राज कभी कौन थे हरियाना के तो आपके उद्यब अभण सते और 1317 दिन तक सासन किया था बजन लाल ने और बंसी लाल ने जो है 4268 दें तो इस अकोल्डिंग option number D जो है इसका वो right answer हो जाएगा next देखिए हैं पर 61 जो दिया गए कि अपनी बेटी अपना धन योजना के अंतरगत हर्याना राज्य है सरकार गरीब कन्यों को कितना जो किस उमर में जो है आपका आवंटीत करती है दन तो किस में 18 वर्ष के यू में option number second यहापे right answer है रंग महल मुगल सासक किस के काल में बुढिया में बनाया गया खुबसूरत महल है तो यहापका यहापे right answer बनेगा साहथ जहांके सासनकाल में option number c जो है इसका वो right answer रहेगा और यहापका यम्ना नदी के किनारे पड़ता है बुढिया गाऊं जो है और यहाँ पर आपका बुढिया कारंग मेल जो है वो बनाया गया है तो यहापको ध्यान रखना है इसके यमनागर में आपको पताए कौन सा सरोली का किला साडोरा का किला दोनों आपके यमनागर में रहेंगे यह देखे दुबारा से इसी दिन आपके दुबारा से same paper में question पूछा गया rapid metroーナंट गुडगाओं के limited में से क्या इसके कLESन में सत्य रहेगा तो यह आपके यह भारत की पहली पूर्णते नीजी जो आपकी फुली प्राइवेट फंडिड मैटरो है option number A यहाँ पर राइट अंसर हो जिगा दुबारा से डिट्टो कोशन यहाँ पर पूछा गया है A की दिन में second shift में नेक्स देखें आपे 72 की हरियाना के हिसार जिली में ठारस्ताउन की करांती का नेतर तो किस ने किया तो किस ने किया मुहमद आजम ने किया option number B जो है इसका वो राइट अंसर हो जाएगा इसके बाद नेक्स दिया गए 76 यहाँ पर जूई चावला को मिसी इंडिया किरीट का जो आपका किताब कब दिया गया तो कब 1984 में option number B यहाँ पर राइट अंसर है जो आपका जूई चावला जो है इसका हरियाना में समंध कहां से है तो अंबाला से समंध रहेगा इसके लावा पर निती चोपड़ा जो है और आपके ओम पूरी जो है इनका समंध भी आपका गहां से अंबाला से रहेगा तो यह आपको ध्यार रखना है राइट अंसर बनेगा 76 का 1984 नेक्स देखिए हैं पर जो क्योशन दिया गए कि हरियाना एक पर्थम गुवर्णर रतोकों थे धरम वीरा दुबारा से रिपीट क्योशन यहां पर नेक्स देखिए हरियाना पिछरा वरक आयो जो है कब इसकी स्थापना की गई तो 1990 में ऑप्षिन नम्बर सेकिंड यहां पर जो राइट अंसर होजएगा नेक्स देखिए 21 कि हरियाना के कैथल में आपके महरीचि बाल में की संस्क्रित विस्था भी दाले के स्तापना की तो कहां पर यह मूंदरी गाउं के ट्हल में आपका जो रहेगा तो आपका ओप्शन सी यहां पर पंशकुला में आपका रहेगा तीतर या फीसेंट पर जनन के इंदर जिसको बोलते हैं इसके लाव भीवानी में आपका कौन सा है तो भीवानी के केरू में आपका चिकारा है और अगर आपका मोर्व चिकारा पूछले तब आपका वाड़ी में हो जाएगा यहां पर तीतर का पूछा है आपका ओप्शन सी जो है पंशकुला इसका राइट अंसर हर्यान में सरपंश के कार्यकाल की अओधी कितनी होती है तो कितनी पांच साल होती है ओप्शन नमर्डी उसके बाद एकि साटवा क्योशन की हर्याना राष् पूछी फसुल गणना थी उसके कोडिंग सबसे ज़्यादा घोड़े जो वो कांपे तो आपके गुरुग्रा में जो सबसे ज़्यादा घोड़े पाए जाते हैं इसके लगागर हिसार में यहां पर घोड़े वाला है 1986 का बेंस और भेड दोनों की आपके कांपे हिसार में रहेंगे कब 1985 में भेंस और भेड दोनों की स्थापना हुई थी तो यह भी आपको ध्यान रखना है सबसे ज़्यादा भेंस अगर पूछ ले तो आपकी कांपे हिसार में रेगी मुर्रा भेंस आपकी जीन में रेगी यह भी आपको ध्यान रखना है बेड जो है वो कांपे तो यह आपके स्टेट इलेक्शन कमिशन ओप्शन नबर डी हाँ पर वो राइट अंसर हो जाएगा इसके बाद 67 यहाँ पर दिया गया है आपके सामने की हर्याणा के यह आपके गाउं दिये गहे हैं कुन से जो आपके सामने है तोड़ी असावरी जेसरी माला कोसना हिंडेल आप तो यह चर्की दाद्र के गाउं है ओप्शन नबर ए हाँ पे राइट अंसर हो जाएगा पहले यह भिवानी के अटर आते थे अब यह चर्की दाद्र के रहेंगे और नेक्स यहां पर कि आपका हर्याना का पहला ग्राम सचिवाले के बना तो हेबदपूर जीनद में बना option number A यहां पर नेक्स देखिए आपके सामने जो दिया गए है 75 कि हर्याना की इस निर्थी का मूल महा भारत से है तो कौन सी धमाल जैसे हमने अभी डिस्कुस किया था धमाल सबसे पूराना जो आपका महा भारत काल से चलता रहा निर्थे रहेगा और यह आपके फसल के प हिसार से जो कौन सा प्रकाशित होता है समाचार पत्र संध्य समाचार पत्र जो कि आपका नब चोर होता है option number C यहां पर राइट अंचर है इसके लाबा हर्याना तिलक आपको याद रखने कब 1923 में रिवाड़ी से शुरू वाता ग्राम से वक जो है वो 1936 में हिसार से शु प्रकाशित है और यह आपका अपरेल 2021 के आसपास की जो आपकी यह जो करेंट अफिर के क्योशन पूछे गए है और राइट अंसर ओप्शन नबर B बनेगा कमल किलोगी नेक्स देखे 39 यहां पर कि हर्याना के अरावली पहाड़ी के दक्षिन भाग को किस नाम से जाना जा गुरुगराम जिले में मारुती सुजु की प्राइवेट लिम्टेड कमपनी जो थी उसको शेयर में कब स्तापित किया गया तो कब 1980 में 81 भी हो सकता है 80 भी हो सकता है तो आपका राइट अंसर यहां पर ओप्शन नमबर C जो इसका वो बन जाएगा इसके लावा आपकी ग में में से कौन सा मनीज जोसी बिसमिल का परशिद एकल थीटर कारिया है तो मनीज जोसी बिसमिल जिनका समंद कहां से रहेगा तो हिसार से समंद रहेगा और इनके कौन सी आपकी जो एकल थीटर कारिया कौन सा हो जाएगा तो कहानी रंग करमी की ओप्शन नमबर 2 यहां प विबिन समीतियों की निउक्ति करनी चीए पंते परतेक समीति में अध्यक्स के साइट टोटल कितने सदश्य होने चाहिए तो कितने 6 सदश्य होने चीए ओप्शन नबर 10 का राइट अंसर है नेक्स देखिए हैं पर इस साथवा क्योशन की करनाल के निलो खेड़ी में खोला गया आपका टेकनलोलोजी ट्रेनिंग सेंटर की सिफसल को समरपीत है तो यह आलू को समरपीत है उप्षिन नबर सी यहां पर राइट अंसर रहेगा तो यह थे आपके 5 और 6 को आपके जो एक्जाम में क्योशन पूछेगे थे जो कि आपके आने वाले एक्जाम के लिए काफी इंपोर्टेंट है तो इनको आप एक से दो बार जरूर देखें यहां से काफी ज़्यादा क्योशन रिपीट अभी हो रहे हैं हो सकता है आगे भी यह रिपीट हो जाए तो इस वीडियो में इतना ही इसके साथ ही अब हमारी हैडियाणा जी के यहां पे कंप्लीट हो रही है अब जल्दी जो एक कंप्यूटर की क्लास आएगे आपके लिए उसके साथ ही आपकी जो साइंस की भी कलास लेके हैंगे एक आपकी इंडिया जी से जो सारी PDF एक सीक्वेंस में सेट कि जैएगी सीक्वेंस में दुबारा से अप्लोड कि जैएगी ताकि आपको उनको देखने में और डाउनलोड करने में असानी हो जाएगी इस वीडियो में इतना ही तब तक लिए अपना ख्याल रखें पढ़ते रहें जेहीं देश्य भा